नमस्कार, जय माता दी। मैं हूँ आपकी अपनी लाइफ डिजाइनर जीतू आचार्य। सावन का महीना वैसे ही बहुत पावन महीना होता है, भक्ति का महीना होता है और इस महीने में बहुत सारे व्रत, तिथियां और अनुष्ठान भी पड़ते हैं और साथ के साथ कुछ अच्छे त्योहार भी पड़ते हैं। वैसे तो ये महीना त्योहारों का महीना ही कहा जाता है, व्रत करने का महीना कहा जाता है, तप और जप और दान और कल्याण का महीना कहा जाता है। लेकिन कुछ ऐसे व्रत होते हैं जिससे आपके जीवन के अंदर खुशियां, सुख और समृद्धि भी आती है और साथ के साथ आपके कर्मों में भी सुधार होता है। पुत्रदा एकादशी व्रत, ये बहुत ही उत्तम एकादशी व्रत माने जाते हैं। संतान प्राप्ति की एकादशी, जैसे कि नाम से ही आप इसे जानते हैं कि पुत्र प्राप्ति की एकादशी का व्रत कहा जाता है। लेकिन निसंतान दंपति के लिए संतान की आवश्यकता होती है। हर घर में एक संतान की आवश्यकता तो होती ही है कम से कम। तो पुत्रदा एकादशी व्रत पर आप अपनी सारी मनोकामनाओं को पूर्ण कर सकते हैं इस व्रत को रखने के साथ। और साथ के साथ अगर व्रत नहीं रख पा रहे तो एक संकल्प मात्र से भी आपके घर में संतान सुख की वृद्धि होती है। अब इस जीवन में तो ऐसा समय आ गया है कि यहाँ पुत्र और पुत्री जाने ही कोई इसमें अंतर समझता, लेकिन संतान का होना अति उत्तम होता है। अब पुत्रियां भी पुत्रों से तो कम तो नहीं है, लेकिन पुत्रदा एकादशी व्रत के लिए अगर आप आपके घर में पुत्र प्राप्ति चाहिए तो उसके लिए भी इस व्रत को रखा जाता है, और अगर संतान की उत्पत्ति चाहिए उसमें पुत्री ही हो तो भी ये व्रत किया जाता है। तो इस समय जो आज की जनरेशन है वो हमेशा संतान की कामना करती है, तो कोई डिफरेंशिएट नहीं होता है। चलिए हम संतान की अगर हम बात करते हैं तो पुत्रदा एकादशी व्रत की अगर हम बात करते हैं तो श्रावण के महीने की शुक्ल पक्ष की एकादशी होती है ये। और श्रावण का महीना जो कृष्ण पक्ष का होता है वो पंद्रह तिथियां हमारी निकल चुकी होती है और ये वो पंद्रह तिथियां होती है जो श्रावण के महीने को अंतिम छोर की तरफ लेकर के जाती हैं। तो जब हम पुत्रदा एकादशी व्रत करें तो यहाँ पे आपके सावन के महीने के तीन सोमवार निकल चुके होते हैं और चौथा सोमवार आने वाला होता है और पांचवें सोमवार, चौथे और इस, क्योंकि इस बार जैसे प्रथमा तिथि पर सोमवार था तो इस बार पांच सोमवार बढ़ रहे हैं, तो चौथे और पांचवें के बीच में पड़ने वाला है ये व्रत, यानी चौथे सोमवार और पांचवें सोमवार के बीच में पड़ेगा ये एकादशी व्रत। ये एकादशी व्रत जो है वो आपकी सारी मनोकामना को तो पूर्ण करता ही करता है, लेकिन यहाँ पर एक बदलाव भी ग्रह का हो रहा है और वो भी कहते हैं सूर्य का। सूर्य पुत्र प्राप्ति के कारक माने जाते हैं, सूर्य पुत्र के कारक माने जाते हैं। तो ये सूर्य की जब हम बात करते हैं, कल्पना करते हैं, तो पुत्र प्राप्ति के लिए सूर्य आराधना भी की जाती है। वैसे तो सूर्य पिता के कारक होते हैं, लेकिन पितृ सुख देते हैं, ये पिता का सुख देते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि सूर्य आपके जीवन के अंदर एक नई भूमिका निभाने वाला है। सूर्य आपकी जिंदगी के अंदर कुछ बड़ा बदलाव करने वाला है। तो यहाँ सूर्य का भी एक अच्छा बदलाव हो रहा है, वो भी हम बात बताएंगे। लेकिन जब हम putrada ekadashi की व्रत कर रहे हैं तो ये व्रत किस दिन रखा जाएगा ताकि आपके जीवन के अंदर जितने भी कष्ट हैं, जितनी भी समस्याएं हैं, वो दूर हो सके और आपकी मनोकामना पूर्ण हो सके। ये Ekadashi व्रत जो है इसकी तिथि के अनुसार अगर हम देखते हैं और तिथि के समापन के अनुसार देखते हैं तो ये Ekadashi व्रत किस दिन पड़ना चाहिए। Ekadashi तिथि जो 15 अगस्त को शुरू होगी सुबह दस बजकर के सत्ताईस मिनट पर, और ये तिथि का जो समापन होगा वो 16 अगस्त को सुबह नौ बजकर के चालीस मिनट पर समाप्त हो जाएगी। यानी जब हम उदया की तिथि देखते हैं तो ये 16 तारीख की पड़ेगी, और अगर हम दिन की तिथि देखते हैं तो ये 15 तारीख को पड़ेगी। लेकिन कोई भी व्रत उदया के अनुसार ही रखना शुभ माना जाता है, और उदया के अनुसार ये व्रत आपका 16 तारीख को रखा जाएगा। इसमें सिर्फ और सिर्फ संतान की उत्पत्ति ही नहीं, आपके लिए लाभ के रास्ते खुलते हैं, आपकी उन्नति के रास्ते खुलते हैं। और यहाँ पर इस समय सूर्य का भी बहुत अच्छा बदलाव हो रहा है, तो वहां आपके गवर्नमेंट सेक्टर में फंसी हुई जो, अ, कई बार हमारी फाइल्स होती हैं, कुछ अच्छे प्रोजेक्ट होते हैं, तो उसके लिए भी ये व्रत बहुत उत्तम और कारगर साबित होने वाला है। और वैसे भी कहते हैं कि शुभ मुहूर्त हो, शुभ योग हो, शुभ संयोग हो, तो कोई भी व्रत का लाभ कई गुना ज्यादा बढ़ जाता है। लाभ और उन्नति का मुहूर्त बन रहा है यहाँ पे। इसमें योग और संयोग अगर हम कहते हैं, एक बहुत अच्छा इस दिन मुहूर्त बन रहा है, यानी आपकी तरक्की और आपके बेनिफिट का, उन्नति का भी मिल रहा है और लाभ का मुहूर्त भी इसमें मिल रहा है। दूसरा मुहूर्त इसके अंदर बन रहा है बहुत अच्छा, इसी दिन 16 तारीख को शुभ मुहूर्त। और ये भी देखिए, जब आप नाम से इन चीजों को आप कंसीडर कर सकते हैं कि कैसे ये चीजें हमारे लिए इस बार बहुत ज्यादा फ्रूटफुल रहने वाली है। वैसे भी कहते हैं भगवान विष्णु की आराधना, भोलेनाथ की आराधना करना इस महीने में बहुत उत्तम माना जाता है, लेकिन वहीं सूर्य आराधना का भी सावन के महीने में खास महत्व होता है। तो यहाँ सूर्य का बदलाव भी बहुत अच्छे एक राशि में होने जा रहा है। चलिए अब आप बात करते हैं कि एक और ऐसा मुहूर्त, वो है अमृत मुहूर्त। अमृत मुहूर्त भी 16 तारीख को ही मिल रहा है। तो ये तीन तीन ऐसे शुभ योग संयोग मिल रहे हैं जिससे आपके इस व्रत का लाभ जो है वो आपको कई गुना ज्यादा बढ़ सकता है। तो 16 तारीख को रखने वाला ये व्रत 17 तारीख को पारण किया जाएगा।
और पारण भी कहते हैं पूरा विधि विधान से ही आपको करना चाहिए। अब आती है बात कि कौन सा ऐसा योग है जो जो हम कह रहे थे कि सूर्य का एक ऐसा योग बन रहा है जिससे आपके जीवन के अंदर कुछ बड़ा बदलाव हो सकता है। सूर्य 16 तारीख को ही राशि परिवर्तन करेंगे और ये सिंह राशि में जाएंगे। अब देखिए इसका कनेक्शन कैसे आपके साथ जुड़ता है, संतान के साथ कैसे जुड़ता है। तो सिंह राशि के सूर्य के अगर हम बात करते हैं तो सूर्य सिंह राशि यानी उनकी स्व राशि है, अपनी राशि है। जब हम लग्न से शुरू करते हैं तो ये पंचम भाव की राशि हो जाती है। तो पंचम भाव संतान का भाव होता है, यानी जब हम कुंडली के पंचम भाव को हम देखते हैं तो संतान सुख की प्राप्ति होगी नहीं होगी, या कितनी देर से होगी, या किस तरीके की समस्याएं आप फेस करेंगे संतान सुख की प्राप्ति में, ये सारी की सारा जो एक कैलकुलेशन होता है वो पंचम भाव से किया जाता है। तो पंचम भाव के स्वामी स्वराशि में आने से आपकी जिंदगी के अंदर, आपके जीवन के अंदर संतान सुख की प्राप्ति के पूरे पूरे संयोग बना रहा है। तो ये समय का जो ये व्रत है, इस समय व्रत रखना उत्तम माना जाएगा। यानी वैसे तो हर व्रत तो हमें रखना चाहिए, इनफैक्ट श्रावण के महीने का व्रत तो हमें रखना ही चाहिए, लेकिन ये व्रत उन लोगों के लिए बहुत फ्रूटफुल होने वाला, उन लोगों के लिए बहुत कारगर, सिद्ध कारगर साबित होने वाला है जो संतान सुख की कामना कर रहे हैं, संतान सुख की प्राप्ति की कामना कर रहे हैं। तो आपके जीवन के अंदर ये व्रत आपकी सारी मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला व्रत हो सकता है। अगर व्रत नहीं रख रहे हैं तो आपने संकल्प मात्र जरूर लेना है कि अगर हमारे जीवन के अंदर संतान सुख की प्राप्ति होती है और आप ये व्रत यानी putrada ekadashi व्रत रखना शुरू करेंगी तो आने वाली putrada ekadashi व्रत से आप इसको रखना आरंभ कर सकते हैं। और दूसरी बात, सिर्फ संतान सुख की प्राप्ति की बना, यहाँ संतान के सुख की बात भी होती है। यानी किसी कारण से अगर आपके साथ मतभेद चल रहे हैं आपकी संतान के, तो भी आप मनोकामना पूर्ण के लिए आप इस व्रत को कर सकते हैं। और तो आप सूर्य आराधना जरूर इस दिन कीजिए, सूर्य को जल जरूर अर्पित कीजिए, सूर्य के मंत्रों के जाप इस दिन जरूर कीजिए, सूर्य की एनर्जी को फील कीजिए, सूर्य को जरूर आप प्रणाम कीजिए, उसके दर्शन कीजिए और शांत मन से आप संतान सुख की प्राप्ति की कामना कीजिए। ये Ekadashi उत्तम Ekadashi है संतान सुख के प्राप्ति की। सो आप इस Ekadashi का व्रत रखिए और बहुत सारे लोगों को जरूर इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। हो सकता है किसी और को भी इस वीडियो की बहुत जरूरत हो और आपके माध्यम से ये वीडियो उन तक भी पहुंच सके। सो खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, पॉजिटिव रहिए। पॉजिटिव रहते हैं तो हर समस्या से हम दूर रहते हैं। जल्दी हाजिर होंगे एक अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी।